नमस्कार, Chanakya IAS Academy के साप्ताहिक समसामयिकी वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तरी में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम समसामयिकी से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पर विचार करेंगे। अब आपसे यह अपेक्षा है कि आप प्रत्येक प्रश्न के जवाब वीडियो में जवाब आने से पहले देने का प्रयास करें और कमेंट सेक्शन में हमें यह बताएं कि आपने कुल कितने प्रश्नों के सही जवाब दिए हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की इस प्रश्न से। प्रश्न है कि भूमि रिकॉर्ड और उससे संबंधित लेन देन के लिए धरणी नामक पोर्टल निम्न में से किस राज्य के द्वारा प्रारंभ किया गया है? चार ऑप्शन है। Option A Andhra Pradesh, option B Tamil Nadu, option C Telangana और ऑप्शन डी केरल। अब देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी तेलंगाना। अब जरा इसकी व्याख्या देखते हैं। व्याख्या के अंतर्गत यह है कि यह जो धरनी नामक पोर्टल है, इस धरनी नामक पोर्टल का उद्देश्य राज्य के लोगों को सुरक्षित और पारदर्शी भूमि पंजीकरण की सुविधा उपलब्ध कराना है। यह पोर्टल न केवल राज्य के जो लोग हैं उन लोगों को उनकी संपत्ति की जानकारी प्राप्त कराने में सुविधा प्रदान करेगा, बल्कि जमीन के पंजीकरण के लिए जो स्लॉट बुक कराया जाता है तो उस स्लॉट को बुक कराने की सुविधा भी उपलब्ध कराएगा। इसके अलावा इस पोर्टल के आने के बाद तेलंगाना में राजस्व अधिकारियों की विवेकाधीन शक्तियां समाप्त हो चुकी है। इसका मतलब अब यहां पर यह है कि अब केवल विक्रेता, खरीदार तथा संबंधित राजस्व अधिकारी के उचित प्रमाणीकरण के बाद ही भूमि का पंजीकरण हो सकेगा। बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। देखिए प्रश्न क्या है। प्रश्न है कि सर्व पावर योजना से संबंधित निम्न कथनों की सत्यता पर विचार करें। पहला कथन देखिए क्या है कि इस योजना की शुरुआत केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा की गई, और दूसरा स्टेटमेंट है कि यह 35 से 55 वर्ष के सभी शोधकर्ताओं पर केंद्रित है। सही विकल्प पर विचार करें। ऑप्शन ए केवल पहला कथन, ऑप्शन बी केवल दूसरा कथन, ऑप्शन सी पहला और दूसरा कथन, ऑप्शन डी कोई भी नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल पहला कथन सत्य है। आइए देखते हैं इसकी व्याख्या। हाल ही में केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा सर्व पावर, अब देखिए सर्व पावर का फुल फॉर्म क्या है? Science and engineering research board Promoting opportunities for women in exploratory research. तो केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा सर्व पावर नामक एक योजना की शुरुआत की गई है। और इस योजना का उद्देश्य क्या है? इस योजना का उद्देश्य है कि विज्ञान एवं इंजीनियरिंग के क्षेत्र में जो महिला शोधकर्ता हैं तो उन महिला शोधकर्ताओं को शोध और विकास गतिविधियों के लिए प्रोत्साहन देना। और इस योजना के अंतर्गत छात्रवृत्ति का भी प्रावधान है। और यह जो छात्रवृत्ति का प्रावधान है वह देखिए किनके लिए है, तो 35 से 55 वर्ष की आयु वर्ग की महिला शोधकर्ताओं पर यह केंद्रित है। और इसके अंतर्गत हर साल 25 शोधार्थियों को फेलोशिप या छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। हाँ, यहां यह उल्लेखनीय है कि इनकी संख्या 75 से ज्यादा नहीं होगी। उसके अलावा यह भी महत्वपूर्ण है यहां पर कि यह जो छात्रवृत्ति दी जाएगी वह किसी भी शोधार्थी को उसके पूरे करियर में केवल एक बार ही दी जाएगी और जो छात्रवृत्ति उनको दी जाएगी वह 3 वर्ष की अवधि के लिए होगी, जिसमें विस्तार नहीं किया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न जरा देखिए कि मेरी सहेली पहल निम्न में से किसके द्वारा प्रारंभ की गई है? चार विकल्प हैं। ऑप्शन ए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, ऑप्शन बी रेलवे सुरक्षा बल, ऑप्शन सी सीमा सुरक्षा बल और ऑप्शन डी स्वास्थ्य मंत्रालय। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, मतलब रेलवे सुरक्षा बल। आइए देखते हैं इसकी व्याख्या। देखिए, हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल मतलब रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स आरपीएफ द्वारा मेरी सहेली नामक पहल की शुरुआत की गई है, जिसका उद्देश्य यह है कि रेल यात्रा के दौरान जो महिलाएं हैं तो उन महिला यात्रियों को यात्रा के दौरान सुरक्षा का वातावरण प्रदान करना। इसके अंतर्गत यह व्यवस्था भी है कि रेल यात्रा के दौरान महिलाओं की सहायता के लिए महिलाओं के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया जाएगा, जिसमें एक महिला सब इंस्पेक्टर और हवलदार होंगी। उसके अलावा जो महिला यात्री रेल में अकेले यात्रा कर रही हैं, उनके सीट का नंबर क्या है, उनके कोच संख्या क्या है, तो यह भी नोट किया जाएगा, जिसे बाद में उसके अगले डिवीजन या जोन के अधिकारियों के द्वारा साझा किया जाएगा। यह जो पहल अभी प्रारंभ किया गया है विस्तार पूर्वक, इस पहल को सितंबर 2020 में दक्षिण पूर्व रेलवे द्वारा प्रारंभ किया गया था। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न यह है कि हाल ही में मंत्रिमंडल द्वारा जूट निर्मित सामग्री में पैकिंग की अनिवार्यता संबंधी नियमों के विस्तार को मंजूरी प्रदान की गई है।
जूट से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। तीन कथन है। पहला कथन कि इसे सिल्वर फाइबर भी कहते हैं। दूसरा कि बांग्लादेश विश्व में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है। तीसरा, इसका उत्पादन शीतोष्ण क्षेत्र में होता है। उपर्युक्त में से असत्य कथन है। विकल्प ए केवल पहला, विकल्प बी केवल दूसरा, विकल्प सी केवल तीसरा और विकल्प डी सभी तीनों, मतलब कि सभी तीनों कथन असत्य हैं। चलिए देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, मतलब कि सभी तीनों कथन असत्य हैं। चलिए देखते हैं इसे विस्तार के साथ। जूट को गोल्डन फाइबर के रूप में जाना जाता है। वहीं बांग्लादेश नहीं बल्कि भारत विश्व में कच्चे जूट और जूट के सामान का सबसे बड़ा उत्पादक है और जूट के उत्पादन का अनुकूल वातावरण 60% से 90% आर्द्रता वाले उष्ण कटिबंधीय तराई क्षेत्र होता है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है कि निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन, बांध पुनर्वास और सुधार परियोजना को 2012 ईस्वी में विश्व बैंक की सहायता से केंद्रीय जल आयोग के द्वारा शुरू किया गया था। दूसरा, DHARMA धर्मा बांधों की देखभाल से संबंधित एक प्रणाली है। उपर्युक्त में से असत्य कथन है। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा, ऑप्शन डी कोई भी नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, मतलब ये कि कोई भी कथन असत्य नहीं है। देखते हैं इसकी व्याख्या। धर्मा, जिसका फुल फॉर्म है dam health and rehabilitation monitoring, अर्थात बांध स्वास्थ्य और पुनर्वास निगरानी, यह बांधों की देखभाल की एक प्रणाली है और वर्तमान में इससे 18 राज्य जुड़े हुए हैं। मतलब यह कि 18 राज्यों के द्वारा इस प्रणाली का उपयोग किया जा रहा है। और यह चर्चा में इसलिए है कि हाल ही में मंत्रिमंडल द्वारा बांध पुनर्वास और सुधार परियोजना के चरण 2 और चरण 3 को मंजूरी दी गई है और इस परियोजना के लिए विश्व बैंक और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक वित्तीय सहायता प्रदान कर रहे हैं। परियोजना, परियोजना को लागू करने की अवधि 10 वर्ष है और इसमें 2 चरण शामिल हैं और प्रत्येक चरण 6 वर्ष का होगा और इसमें अप्रैल 2021 से मार्च 2031 तक 2 वर्षों की पुनरावृत्ति अवधि शामिल है। इसीलिए यहां पर जो आप देख रहे हैं कि 6 वर्षों का होगा, उसका कारण यहां पर यह है कि 2 वर्षों की पुनरावृत्ति अवधि भी इसके अंतर्गत शामिल है। चलिए बढ़ते हैं अब अपने अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न यहां पर यह है कि वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें।
पहला कथन, यह एक वैधानिक प्राधिकरण है। दूसरा कथन, इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री हैं। तीसरा कथन, यह पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम एवं नियंत्रण प्राधिकरण का स्थान लेगा। उपर्युक्त में से सत्य कथन है। ऑप्शन ए पहला और दूसरा, ऑप्शन बी दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी पहला और तीसरा और ऑप्शन डी सभी तीनों। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी पहला और तीसरा सत्य कथन है। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या यहां पर यह है, जिस आयोग का गठन हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा अध्यादेश के माध्यम से किया गया है, उस आयोग की अध्यक्षता भारत सरकार के सचिव अथवा राज्य सरकार के मुख्य सचिव के रैंक के अधिकारी द्वारा की जाएगी। और वहीं पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम एवं नियंत्रण प्राधिकरण या environment pollution prevention and control authority EPCA एक वैधानिक निकाय नहीं था, बल्कि यह क्या था, यह उच्चतम न्यायालय से इसको वैधता प्राप्त थी। और इसका जो गठन किया गया था, यह गठन पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत किया गया था। वहीं ईपीसीए एक कानून के रूप में किसी विधिक प्रारूप द्वारा समर्थित नहीं था। चलिए बढ़ें अपने अगले सवाल की ओर। यह रहा अगला सवाल कि हाल ही में निम्न में से किस देश के लोगों ने जनमत संग्रह में देश के चार दशक पुराने संविधान में बदलाव के पक्ष में मतदान किया है? चार ऑप्शन है। Option A Australia, option B Chile, option C Peru, option D Bolivia. इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी चिली। देखते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या यह है कि हाल ही में आयोजित किए गए एक जनमत संग्रह में चिली के लोगों ने देश के लगभग चार दशक पुराने संविधान को बदलने के पक्ष में भारी मतदान किया है। हुआ यूं था कि 1970 के दशक में चिली में एक सैन्य विद्रोह हुआ और सैन्य विद्रोह के बाद सैन्य नेता पिनोसे के नेतृत्व में एक सरकार बनी। पिनोसे के नेतृत्व में जो सरकार बनी, इस सरकार ने एक नया संविधान बनाया और नए संविधान के साथ साथ वहां पर आर्थिक उदारीकरण की नीति भी अपनाई गई। आर्थिक उदारीकरण की जिस नीति को अपनाया गया था उसके अंतर्गत निजीकरण पे ज्यादा बल दिया गया और धीरे-धीरे जितने भी सार्वजनिक इकाइयां थी उनका निजीकरण कर दिया गया। और इस निजीकरण के कारण आम लोग मूलभूत सुविधाओं जैसे कि शिक्षा, जैसे स्वास्थ्य, तो इन मूलभूत सुविधाओं से धीरे-धीरे वो दूर होते चले गए।
इसके कारण जनाक्रोश तो बढ़ ही रहा था, जिसे हवा मिली पिछले साल तब जब सरकार के द्वारा मेट्रो के किराए में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई। अब यह जो नया संविधान बनाने की बात कही जा रही है चिली में, तो 2022 तक इसे अंतिम रूप से तैयार करना है। चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल यहां पर यह है कि निम्न कथनों पर विचार करें। दो कथन है। पहला कथन, क्लेवियस क्रेटर मंगल ग्रह पर स्थित है। दूसरा, नासा के सोफिया द्वारा चंद्रमा पर जल के अणुओं का पता चला है। उपर्युक्त में से सत्य कथन है। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा, ऑप्शन डी कोई भी नहीं। तो इसका सही जवाब क्या हो सकता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी केवल दूसरा। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। सबसे पहली बात तो यह है कि क्लेवियस क्रेटर ये कहां पर स्थित है? यह स्थित है चंद्रमा पर। और सोफिया जिसका फुल फॉर्म है stratospheric observatory for infrared astronomy, या बोइंग 747 एसपी जेटलाइनर का एक संशोधित रूप है। और यह नासा और जर्मन एरोस्पेस सेंटर की एक संयुक्त परियोजना है। और सोफिया ने चंद्रमा के क्लेवियस क्रेटर पर जल के अणु का पता लगाया है। वहीं इसरो ने वर्ष 2009 में चंद्रयान वन पर लगे मून मिनरोलॉजी मैपर उपकरण द्वारा चंद्रमा के ध्रुवीय क्षेत्रों में पानी के अणुओं का पता लगाया था। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न यहां पर यह है कि ज़ॉम्बी फायर से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। तीन कथन है। पहला कथन, यह आग का एक ऐसा स्वरूप है जो भूमिगत रूप से जलती रहती है तथा फिर कुछ समय बाद यह क्या होता है, सतह पर उत्पन्न होती है। दूसरा, हाल ही में अधिक तापमान वाले विषुवतीय क्षेत्र के वर्षावनों में ज़ॉम्बी फायर की घटनाएं बढ़ी हैं। और तीसरा कि आग एवं रिकॉर्ड तापमान वृद्धि में कार्बन सिंक को कार्बन स्रोत में परिवर्तित करने की क्षमता है। उपर्युक्त में से सत्य कथन है। ऑप्शन ए पहला दूसरा, ऑप्शन बी दूसरा तीसरा, ऑप्शन सी पहला तीसरा, ऑप्शन डी सभी तीनों। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी पहला और तीसरा। आखिर क्यों? तो देखते हैं इसकी व्याख्या। देखिए, ज़ॉम्बी फायर आग का वह रूप है जिसमें आग भूमिगत मतलब बर्फ के नीचे कार्बनिक पीट क्षेत्र में लगी रहती है, किंतु सतह पर यह कुछ समय के बाद दिखती है। और इस आग से जुड़ी सबसे बड़ी चिंता की बात यह है कि यह आग अब आर्कटिक क्षेत्र के उन भागों में ज्यादा फैल रही है जो पहले आग प्रतिरोधी क्षेत्र थे।
अब देखिए कि यहां जो जल राशियां हैं वो अभी तक कार्बन सिंक के रूप में कार्य कर रही थी और प्रतिवर्ष औसतन 60 मेगाटन कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित भी कर रही थी। लेकिन लगातार आग की इन घटनाओं व लगातार हो रही तापमान वृद्धि की वजह से यह कार्बन के प्रमुख स्रोत के रूप में बदल सकता है और अगर यह कार्बन के प्रमुख स्रोत के रूप में बदलता है तो यह परिवर्तन ग्लोबल वार्मिंग में वृद्धि का एक प्रमुख कारण बन सकता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और ये रहा अगला प्रश्न। प्रश्न है कि विश्वास योजना से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। तीन कथन है। पहला कथन, यह योजना केंद्र सरकार द्वारा अनुसूचित जातियों तथा अन्य पिछड़ा वर्ग समुदाय के गरीब परिवार के लोगों के लिए एक ब्याज राहत योजना है। दूसरा, भारत सरकार का वित्त मंत्रालय इस योजना की शुरुआत करेगा। तीसरा, यह योजना तत्काल तरलता प्रदान करने में मदद करेगी क्योंकि इस योजना के माध्यम से लाभार्थियों एवं स्वयं सहायता समूहों के परिचालन खातों में प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के माध्यम से धन जमा होगा। उपर्युक्त में से असत्य कथन है, मतलब कि सही कथन नहीं है। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी केवल तीसरा और ऑप्शन डी सभी तीनों। तो इसका सही जवाब क्या हो सकता है? इसका सही जवाब हो सकता है ऑप्शन बी द केवल दूसरा। देखते हैं इसकी व्याख्या। इसकी व्याख्या यहां पर यह है कि सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय की ओर से इस योजना को प्रारंभ किया गया है और इस योजना में वित्तीय वर्ष 2020-21 मतलब चालू वित्तीय वर्ष में करीब 3.28 लाख लोगों को इसका लाभ देने का लक्ष्य रखा है। साथ ही इस पर करीब कितना 1100 करोड़ रुपए की लोन सब्सिडी भी दी जाएगी और इस योजना का लाभ दलित और अन्य पिछड़ा वर्ग से जुड़े स्वयं सहायता समूह या फिर कोई व्यक्तिगत भी ले सकता है, मतलब एक व्यक्ति भी ले सकेगा। हालांकि इसके लिए वही पात्र होंगे जिनकी सालाना आय कितनी होगी, होनी चाहिए, 3 लाख रुपए या फिर उससे कम होगी। वहीं व्याख्या के अंतर्गत आगे देखें कि इस योजना के क्रियान्वयन की जिम्मेदारी किनको सौंपी गई है। तो देखिए दो एजेंसियों को सौंपी गई है। पहले national scheduled caste finance development corporation और दूसरी एजेंसी है national backward caste finance and development corporation. वहीं इस योजना के तहत स्वयं सहायता समूह को 4 लाख रुपए और व्यक्तिगत स्तर पर अगर ऋण लेते हैं तो कितना, 2 लाख रुपए तक के ऋण पर सब्सिडी मिलेगी। और यह जो पूरी योजना है वह पारदर्शी हो तो इसके लिए क्या किया गया कि इसकी हर एक प्रक्रिया ऑनलाइन है और उसका रिकॉर्ड भी संभाल कर रखा जाएगा।
चलिए बढ़े अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, एक्स ओ ओ संक्रमण क्या है? सही कथन, कथनों की पहचान कीजिए। पहला कथन, यह चावल में एक गंभीर बैक्टीरियल पत्ता पाला रोग का कारण बनता है। दूसरा कथन, यह विश्व भर में चावल की खेती के लिए भारी उपज नुकसान का कारण बनता है। उपयुक्त में से सत्य कथन है। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा, और ऑप्शन डी कोई भी नहीं। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी पहला और दूसरा। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। इसकी व्याख्या यह है कि एक्स ओ ओ या जेंथोमोनास ओरिजे पीवी ओरिजी नामक जीवाणु से उत्पन्न होता है और यह चावल में एक गंभीर बैक्टीरियल पत्ता पाला रोग का कारण बनता है और यह विश्व भर में चावल की खेती के लिए भारी उपज नुकसान का कारण बनता है। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल यह है कि अटल सुरंग से संबंधित कौन से कथन सही हैं? चार कथन है। पहला कथन, यह सुरंग हिमाचल प्रदेश के लाहुल एवं स्पीति जिले में मनाली के पास सोलंग घाटी को सिस्सू से जोड़ती है। दूसरा, यह सुरंग समुद्र तल से 5000 मीटर की ऊंचाई पर निर्मित की गई दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग है। तीसरा, यह सुरंग हिमाचल प्रदेश एवं लद्दाख के सुदूर क्षेत्रों तक हर वक्त कनेक्टिविटी उपलब्ध कराने में मददगार होगी। और चौथा कथन, 15 किलोमीटर लंबी यह सुरंग चारलिंग ला के पश्चिम में एक पहाड़ को काटकर निर्मित की गई है। उपयुक्त में से सत्य कथन है। चार विकल्प हैं। ऑप्शन ए केवल पहला दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला तीसरा, ऑप्शन डी केवल दूसरा चौथा। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या यह है कि 3500 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित अटल टनल रक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है और इससे मनाली और लेह के बीच की दूरी 46 किलोमीटर कम हो जाएगी। साथ ही लाहौल स्पीति के निवासियों को सर्दियों में इससे बहुत फायदा होगा। अब अटल टनल के खुलने से हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति और लेह लद्दाख के बीच हर मौसम में सुचारू रहने वाला मार्ग मिल जाएगा। और सर्दियों में भारी बर्फबारी के कारण छह महीने तक इस हिस्से का देश के शेष भाग से संपर्क टूट जाता था, तो अब यह नहीं होगा। यह सुरंग इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे पाकिस्तान चीन बॉर्डर पर भारत की ताकत बढ़ जाएगी और इसके शुरू होने से लद्दाख का इलाका साल भर पूरी तरह जुड़ा रहेगा। वहीं आगे व्याख्या के अंतर्गत कि 9.02 किलोमीटर यह सुरंग रोहतांग ला के पश्चिम में एक पहाड़ को काटकर निर्मित की गई है, जिसे सोलंग घाटी एवं सिस्सू के बीच की दूरी लगभग 46 किलोमीटर कम हो जाएगी और इस दूरी को तय करने में अब लगभग 15 मिनट ही लगेंगे। अगला सवाल, अगला सवाल यह है कि वित्तीय कार्रवाई कार्यबल मतलब F A T F, financial action task force से जुड़े कथनों पर विचार कर असत्य कथन की पहचान कीजिए। तीन कथन है। पहला कथन, इसको जी ट्वेंटी देशों की पहल पर 1989 में एक अंतर सरकारी निकाय के रूप में स्थापित किया गया था। दूसरा कथन, इसका मुख्यालय पेरिस में आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन के मुख्यालय में ही स्थित है। और तीसरा, यह निकाय मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवाद, वित्तीय पोषण को रोकने के लिए प्रतिबद्ध है। सही विकल्प का चुनाव करें। चार विकल्प, ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी केवल तीसरा और ऑप्शन डी कोई भी नहीं। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल पहला। चलिए देखते हैं इसकी भी व्याख्या। एफ ए टी एफ की स्थापना एक अंतर सरकारी निकाय के रूप में जी सेवन देशों के द्वारा उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में की गई थी। वर्तमान में एफ ए टी एफ में भारत समेत सैंतीस सदस्य देश और दो क्षेत्रीय संगठन शामिल हैं। भारत एफ ए टी एफ का 2010 से सदस्य है। एफ ए टी एफ का उद्देश्य क्या है? मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादी वित्त पोषण जैसे कार्यों को रोकना। और एफ ए टी एफ के अंतर्गत दो प्रकार के लिस्ट होते हैं, एक ग्रे लिस्ट और दूसरा ब्लैक लिस्ट। किसी भी देश का एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में शामिल होने का अर्थ होता है कि वह देश आतंकवादी फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग पर अंकुश लगाने में विफल रहा है। वहीं किसी भी देश का एफ ए टी एफ की ब्लैक लिस्ट में शामिल होने का अर्थ होता है कि उस देश को अंतरराष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं द्वारा वित्तीय सहायता मिलनी बंद हो जाएगी। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, और यह सवाल देखिए क्या है। सवाल है कि नार्को परीक्षण और पॉलीग्राफ परीक्षण से क्या तात्पर्य है। देखिए, पहला नार्को परीक्षण, जब कोई व्यक्ति झूठ बोलता है तो उस स्थिति में उसकी शारीरिक प्रतिक्रियाएं असामान्य हो जाती हैं। दूसरा पॉलीग्राफ परीक्षण, इसमें व्यक्ति को सोडियम पेंटोथल जैसे दवाओं का इंजेक्शन दिया जाता है जिससे वह बेहोश अवस्था में पहुंच जाता है या बेहोशी की अवस्था में पहुंच जाता है। कौन सा सही सुमेलित है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा, ऑप्शन डी कोई भी नहीं। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी कोई भी नहीं। वह कैसे? तो चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या क्या है। इसकी व्याख्या व्याख्या यह है कि नार्को टेस्ट में अपराधी या किसी व्यक्ति को ट्रुथ ड्रग नाम की एक साइको एक्टिव दवा दी जाती है या फिर सोडियम पेंटोथोल का इंजेक्शन लगाया जाता है।
और इस दवा का असर होते ही व्यक्ति ऐसी अवस्था में पहुंच जाता है जिसमें व्यक्ति पूरी तरह बेहोश भी नहीं होता है और पूरी तरह होश में भी नहीं रहता है। इसका मतलब यहां पर यह है कि व्यक्ति मैनिपुलेट नहीं कर सकता है किसी भी घटना को। वहीं आगे अगर हम देखें तो पॉलीग्राफ परीक्षण में कार्डियो कफ का इस्तेमाल किया जाता है। कार्डियो कफ को संवेदनशील इलेक्ट्रोड्स भी कहा जाता है और इसे आरोपी के शरीर के कई पॉइंट्स पर लगाया जाता है, जिससे उसका ब्लड प्रेशर, सांस या नब्ज की गति, खून के प्रवाह और पसीने की ग्रंथियों में बदलाव को जांचा जा सकता है। इस तकनीक का मकसद यह जांचना होता है कि आरोपी सच बोल रहा है या झूठ, या वह सवाल का जवाब नहीं जानता है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। यह रहा अगला सवाल। सवाल है, हाल ही में न्यू कैलेडोनिया में जनमत संग्रह कराया गया है, यह अवस्थित है। ऑप्शन ए अटलांटिक महासागर, ऑप्शन बी उत्तरी प्रशांत महासागर, ऑप्शन सी दक्षिणी प्रशांत महासागर, ऑप्शन डी हिंद महासागर। इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी दक्षिणी प्रशांत महासागर। देखिए, न्यू कैलेडोनिया में इस बात के लिए जनमत संग्रह कराया गया कि लोग फ्रांस के साथ रहना चाहते हैं या रहना नहीं चाहते हैं। जनमत संग्रह में लोगों ने यह बताया कि वो फ्रांस के साथ बने रहना चाहते हैं। तो देखिए इसकी व्याख्या। व्याख्या यह है कि न्यू कैलेडोनिया के लोग आजादी का समर्थन करते तो फ्रांस के हाथ से प्रशांत क्षेत्र में स्थित यह क्षेत्र निकल जाता। तो देखिए यहां पर यह है न्यू कैलेडोनिया का क्षेत्र जो ऑस्ट्रेलिया के पूर्व में स्थित है। अब यहां पर यह कि इस क्षेत्र में चीन का दबदबा बढ़ता जा रहा है और अगर न्यू कैलेडोनिया की बात करें तो अठारह सौ तिरपन से यह फ्रांस का हिस्सा है और यह दक्षिण पश्चिम प्रशांत का एक सुदूर द्वीप क्षेत्र है। साल 2018 में भी इस मुद्दे पर जनमत संग्रह हुआ था, लेकिन तब भी लोगों ने फ्रांस से अलग होने के खिलाफ अपनी राय जाहिर की थी। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सही कथनों का चुनाव करें। चार कथन है। पहला कथन, हेपेटाइटिस सी यकृत से संबंधित एक रोग है जो वायरस के कारण उत्पन्न होता है। दूसरा कथन, हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए इस वर्ष का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। तीसरा कथन, वैज्ञानिक प्रगति के चलते वर्तमान में हेपेटाइटिस ए, बी, सी तीनों के टीके उपलब्ध हैं। और चौथा कथन, हेपेटाइटिस सी एक रक्त जनित वायरस है जो कैंसर का कारण बनता है। कौन सा सही विकल्प है? चार विकल्प हैं। ऑप्शन ए केवल पहला दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा तीसरा चौथा, ऑप्शन सी केवल पहला दूसरा चौथा और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी पहला दूसरा और चौथा। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या यह है कि अमेरिकी वैज्ञानिक हार्वे जे ऑल्टर और चार्ल्स एम राइस तथा ब्रिटिश विज्ञानी माइकल हफ्टन को हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए चिकित्सा के क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार के लिए चुना गया है। और उनकी खोज से हेपेटाइटिस सी के लिए एंटीवायरल दवा के त्वरित विकास की दिशा में भी काम हुआ है। और इतिहास में पहली बार अब इस रोग का उपचार किया जा सकता है, जिससे दुनिया भर से हेपेटाइटिस सी वायरस के उन्मूलन की उम्मीदें बढ़ी है। अब जरा एक नजर विश्व स्वास्थ्य संगठन के आंकड़ों पर डालें तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के आकलन के अनुसार दुनिया भर में हेपेटाइटिस के सात करोड़ से अधिक मामले हैं और प्रतिवर्ष इससे चार लाख से अधिक लोगों की मृत्यु हो जाती है। और यह एक गंभीर बीमारी है और इससे यकृत संबंधी समस्या और कैंसर तक होने की आशंका होती है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। प्रश्न है कि वामन कामत समिति निम्न में से किससे संबंधित है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए आरबीआई द्वारा ऋणों के पुनर्गठन हेतु, ऑप्शन बी चुनाव आयोग द्वारा चुनाव सुधार हेतु, ऑप्शन सी श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा श्रम सुधारों पर अनुशंसा हेतु और ऑप्शन डी गृह मंत्रालय द्वारा सुरक्षा व्यवस्था हेतु। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए आरबीआई द्वारा ऋणों के पुनर्गठन हेतु। चलिए देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल यहां पर यह है कि पीएम स्वनिधि योजना से जुड़े कथनों की सत्यता पर विचार कीजिए। चार कथन। पहला, यह योजना स्ट्रीट वेंडर्स को कार्यशील पूंजी के रूप में दस हजार रुपए के ब्याज मुक्त ऋण की सुविधा देता है। दूसरा कथन, इस योजना के तहत लिए गए ऋण को चुकाने की कोई समयावधि निश्चित नहीं की गई है। तीसरा, इस योजना के तहत केंद्रीय आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने स्ट्रीट फूड वेंडर्स को अधिक ग्राहक उपलब्ध कराने हेतु स्विगी के साथ एक समझौता किया है। और चौथा, इस समझौते से स्ट्रीट वेंडर्स को ऑनलाइन माध्यम से बड़ी संख्या में ग्राहकों से जुड़ने का अवसर मिल सकेगा। सही विकल्प का चुनाव करें। ऑप्शन ए पहला, दूसरा, तीसरा, ऑप्शन बी केवल पहला, तीसरा, चौथा, ऑप्शन सी केवल दूसरा, तीसरा, चौथा और ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी केवल पहला, तीसरा और चौथा। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या यह है कि प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना यानी पीएम स्वनिधि योजना के तहत देश के सभी सड़क के किनारे रोजमर्रा के काम करने वाले, जैसे फल सब्जी विक्रेता, रेहड़ी पर छोटे मोटे दुकान लगाने वाले लोगों को सरकार के द्वारा कितना दस हजार रुपए का ऋण उपलब्ध कराया जाएगा।
ताकि वो फिर से अपने कार्य को शुरू कर सकें। और यह जो ऋण दिया जाएगा तो रेहड़ी पटरी वालों को एक साल के भीतर किस्त में इसे लौटाना होगा। और जो भी ऋण प्राप्त करता इस ऋण को समय पर चुका देता है तो फिर उस वेंडर्स को सात फीसदी या सात प्रतिशत का वार्षिक ब्याज सब्सिडी के तौर पर उनके बैंक खाते में सरकार के द्वारा जमा कर दिया जाएगा। चलिए देखें अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न यहां पर यह है कि कौन सा राज्य सब्जियों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? चार ऑप्शन है, option A Kerala, option B Karnataka, option C Tamil Nadu और ऑप्शन डी गुजरात। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केरल। देखें इसकी व्याख्या। व्याख्या इसकी यह है कि केरल सरकार ने क्या किया है कि खाने पीने की 21 चीजों का न्यूनतम समर्थन मूल्य तय किया है, जिसमें 16 प्रकार की सब्जियां भी शामिल हैं। और केरल सब्जियों का एमएसपी तय करने वाला पहला राज्य है और यह 1 नवंबर से पूरे राज्य में लागू हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। यह रहा अगला सवाल। सवाल यह है कि हाल ही में खबरों में रहा एनिग्मा चन्ना गोलम निम्न में से है। ऑप्शन ए मछली, option B news portal, option C पादप, ऑप्शन डी त्वचा रोग। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए मछली। चलिए देखते हैं इसकी व्याख्या कि मछली की यह प्रजाति ड्रैगन स्नैकहेड मछलियों के परिवार से संबंधित है और यह रहती कहां है? तो यह भूमिगत जलभरों में रहती है और इसे हाल ही में केरल में देखा गया और वैज्ञानिकों को इस मछली की जानकारी मिली थी सोशल मीडिया से। और ऐसा माना जाता है कि इस प्रजाति की उत्पत्ति गोंडवाना लैंड में हुई थी, वही गोंडवाना लैंड जो बाद में एशिया और अफ्रीका महाद्वीपों में विभाजित हो गया। चलिए बढ़ते हैं अपने अंतिम सवाल की ओर। सवाल है कि हाल ही में चावल के पौधों में पोटेशियम की कमी में सुधार के लिए किस विशिष्ट पादप हार्मोन की पहचान की गई है? Option A gibberellin, option B jasmonate, option C abscisic अम्ल, ऑप्शन डी साइटोकाइनिन। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी जसमोनेटे। तो इस प्रकार समसामयिकी से संबंधित हमने कुल 21 वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को देखा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.